सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चों एवं अभिभावगन हिंदी कक्षा एक में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है and I hope that आप सभी घर पर स्वास्त और कुशल मंगल होंगे बच्चों आज मैं आप सबों को एक से तीस तक गिंती अंको और शब्दों में कैसे लिखी जाती है वो मैं आपको बताऊंगी तो चलिए बच्चों स्वेट पर पर ध्यान देजिए एक से तीस तक गिंती अंको और शब्दों में लिखे बच्चों यहां 1 से लेकर 10 तर काउंटिंग लिखा हुआ है इसे अंको और शब्दों में लिखना है तो आईए हम लोग शुरू करते हैं एक बच्चों एक ऐसे लिखते हैं लेकर करके और यहां गोल घुमा देंगे यह एक हो जाएगा इसको आप शब्दों में कैसे लिखेंगे एक कर एक यह टू है इसको आंकों में कैसे लिखेंगे टू दो तो ओकार दो यह थ्री है बच्चों आंकों में कैसे लिखेंगे थ्री लिखकर बच्चों ऐसे घुमा देंगे यह क्या हो जाएगा तीन तो दिविकार दंदन तीन यह फूर है बच्चों ए जैसे लिखते हैं अंग्रेजी में उसका आधा हम लोग लिखेंगे उसका मुझ खुला रहेगा यह हुआ चार यह मुझ खुला है ना यह हुआ अंकों में चार चो आकार रह चार शब्दों में यह है फाइब फाइब को अंकों में कैसे लिखेंगे प लिखेंगे बच्चों और नीचे ऐसे मोड देंगे यह हुआ पाँच प आकार चंद्रबिंदू चो पाँच यह है शिक्स सिक्स को अंकों में कैसे लिखेंगे थ्री को उल्टा कर देंगे बच्चों यह हुआ च्छ इसको शब्दों में कैसे लिखेंगे च्छ हच्छ बच्चों यह है सेवन Seven को Unkो में कैसे लिखेंगे Semicircle करेंगे बच्चों यहाँ मूड देंगे यह हुआ साथ शब्दों में लिखेंगे आकार त साथ यह है बच्चों अंग्रेजी का it इसको Unkो में कैसे लिखेंगे बच्चों आधा चो लिखेंगे क्या हुआ ये आर्थ अंकों में ये हुआ आर्थ और शब्दों में कैसे लिखेंगे आ थ आर्थ ये अंग्रेजी का नाइन हुआ बच्चो और अंकों में कैसे लिखेंगे उल्टाऊ बनाएंगे बच्चो उल्टाऊ और यहां ऐसे थोड़ा सा मोड देंगे और यहां ऐसे लगांगे यह हुआ हिंदी का अंक 9 9 और श्याब्दों में कैसे लिखेंगे दंतना ओकार 9 यह हुआ 10 और इसको अंकों में कैसे लिखेंगे एक सुन्या दस और शब्दों में द दन्स दस आएए बच्चों मेरे पीछे एक बार दो राएंगे एक दो तीम चार पांच छे शार आठ नौ दस आएए बच्चों यहाँ पर देखेंगे यहाँ भर अंग्रेजी के काउंटिंग 11 से लेकर 20 तक लिखा हुआ है इसको आउंको और शब्दों में लिखेंगे आउंको में 11 गय संयुक्त आकार ह 11 12 आउंको में कैसे लिखेंगे 12 12 13 को आउंको में कैसे लिखेंगे 14 14 14 को आउंको में कैसे लिखेंगे 14 14 15 को आउंको में कैसे लिखेंगे 15 15 16 16 को आउंको में कैसे लिखेंगे 16 16 17 17 को आउंको में कैसे लिखेंगे बच्चो और यहां सेमी सर्कल बनाएंगे और यहां मोड देंगे यह हुआ हमारा 17 आउंको में 17 शर्बदो में स त्र ह 17 अंग्रेजी में 18 उसको आउंको में कैसे लिखेंगे 14 18 8 यह अंग्रेजी का 19 है बच्चो आउंको में कैसे लिखेंगे एक और उल्टा उ थोड़ा से यह मोड देंगे और यहां ऐसे लगाएंगे यह हुआ 19 आउंको में 19 हुआ और शर्बदो में यह अंग्रेजी का 20 है बच्चो आउंको में कैसे लिखेंगे दो सुन्या 20 शबदो में ब दिर्गी का दंस 20 आईए मेरे साथ एक बर बोलेंगे मेरे पीछे पीछे दूर आएंगे ग्यारह बारह तेरह चोदह पंदरह सोलह सत्रह अठारह उननीस बीस बच्चो यहाँ पर 21 से 30 तक कांटिंग लिखा हुआ है इसको हम लोग आउंको और शर्बदों में लिखेंगे तो चलिए शुरू करते है 21 को आउंको में कैसे लिखेंगे 21 शब्दों में हरस्वई क क सयुक्त दिर्गिकार दन्स 21 22 को आउंको में कैसे लिखेंगे 22 शब्दों में बो आकार दिर्गिई दन्स 22 23 को आंकों में कैसे लिखेंगे? 30 तो एकार दिर्गई डन्स 30 24 को आंकों में कैसे लिखेंगे? 24 24 24 तो आंकों में कैसे लिखेंगे? 25 शब्दों में पर 24 संयुक्त दिर्गई कार डन्स 25 26 को आंकों में कैसे लिखेंगे? 26 शब्दों में 6 बब संयुक्त दिर्गीकार डन्स 26 27 को आंकों में कैसे लिखेंगे बच्चों? 27 दन्स तो शब्दों में कैसे लिखेंगे? 27 28 को आंकों में कैसे लिखेंगे बच्चों? आधा च दो और आधा च 28 को आंकों में लिखेंगे? 28 अ त हलंद ध आकार दिर्गीकार दिर्गीकार 28 29 को आंकों में कैसे लिखेंगे बच्चों? और यहां उल्टा उ थोड़ा यहां मोड देंगे यहां ऐसे लगाएंगे यह हुआ 29 हरस्व उ 30 को आंकों में कैसे लिखेंगे बच्चों? 3 6 30 शब्दों में त दिर्गीकार दन्च 30 आईए मेरे पीछे दूर आईए बच्चों 21 22 22 24 20 26 26 27 28 29 39 30 बच्चों आज आज आपनी जो कुछ भी बड़ा है उसे रफ कौबे में लिक लिक कर याद करेंगे धैन्यवाद 25 25 29 29 30 31 32 32 31